गुड़ेवनिंग बच्चों तो आज हम लोग पढ़ेंगे प्रोजेक्टाइल मोशन का केस वन आपको याद होगा कल हमने बताया था आपको कि प्रोजेक्टाइल मोशन एक फ्री फॉल मोशन का ही एक्जामपल है जिसमें पार्टिल आपका टू डामेशनल मोशन परफॉर् दू डामेशनल मोशन परफॉर्म करने का मतलब यह हुआ कि इसका एक्स कॉडिनेट और वाई कॉडिनेट पार्टिल के दोनों ही कॉडिनेट टाइम के साथ चेंज करेंगे बच्चों प्रोजेक्टाइल मोशन में जो पार्टिल चल रहा होता है वो एक पैराबोलिक पाथ पर चल रहा होता है clear और मैंने आपको यह भी बताया था कि यह एक मात रहसा एक्जामपल है जहां पार्टिल चल रहा होता है करव पाथ पे लेकिन उसका एक्सलरेशन जो है वो क्या होता है constant एक्सलरेशन होता है constant जिसकी value कितनी होती है g that is in downward direction clear चलो तो आज हम लोग आगे बात करते हैं इसके बारे में ठीक है वच्चो तो यह lecture number 31 हुआ और आज हम लोग बात करेंगे आज हम लोग बात करेंगे case 1 की तो आपको मैंने कहा था कि projectile को मैंने आपके सामने total 4 case में divide किया था और कहा था कि एक-एक case करके हम लोग पढ़ेंगे अच्छा है एक बात और आप से मेरे को कहना है कि आप projectile motion को पढ़ने से पहले यानि इस point को आज वाले case को study करने से पहले कल भी मैंने आपको यह बात कही थी कि आप motion under gravity in one dimension जो मैंने आपको पढ़ाया था motion under gravity आप एक बात को revise जयूड कर लो क्योंकि उसके concepts यहाँ पे काम आएंगे आपको समझ गह है चलो तो देखते हैं तो case 1 था अपना तो बच्चों हम लोग आज heading देंगे case 1 आप याद करो case 1 में मैंने क्या लिखाया था कि if body if body is projected body is projected from earth surface body is projected from earth surface अगर body को आपने earth surface से क्या किया है project किया है तो यह case अपने को आज पढ़ना है और earth पे ही आके गिरेगा land करेगा ठीक है तो case 1 का heading अपना यह है चलो तो यह अपनी class की शुरुआत हो गई अब देखो बच्चों सबसे पहले हम लोग डाइगराम ड्रॉ करना चाहते हैं कि आखिर body को अगर earth से throw करेंगे तो body कैसा motion करेगा पहली बात है यह मालो horizontal surface है आपने एक body को यहां से throw किया ठीक है जिसको हम लोग throw करते हैं बच्चों उसको हम लोग बोलते हैं projectile क्या बोलते हैं projectile जिसे फेका जाता है जिसे throw किया जाता है उसे projectile बोलते हैं या body भी बोल सकते हैं इसको हमने कुछ angle पे horizontal से theta angle पे throw किया motion ग्रैबिटी में यही काम लोग करते थे लेकिन वहाँ theta की value 90 होती थी चीयों को सीधा vertically उपर फेकते थे और यह उपर जाके फिर मेरे हाथ में आ जाता था याद करो आप हम लोग motion ग्रैबिटी में क्या कर रहे थे कि यहाँ u से हमने उपर फेका और तब यह उपर गया सीधा और फिर वहाँ से यह वापस return हुआ यह motion ग्रैबिटी में हो रही थी यानि बिल्कुल y के along लेकिन आज बिल्कुल y के along नहीं फेका गया है इसे horizontal से certain angle पर फेका गया है तो अगर ऐसे फेक ते तो यह one dimension ही हो जाता अब यह ऐसे फेकने का मतलब ही है कि यह two dimension के अंदर आ रहा है कैसे तो जब इसको आप throw करोगे तो आप predict कर सकते हो कि जो इसका रास्ता होगा बच्चो इसका जो path होगा वो कुछ इस परकार का होगा है ना कुछ इस परकार का हो होगा तो इसके रास्ते के सारे points के बारे मैं पहले आपको बता दू परिचे करवा दू हर एक चीज से देखो अब यह यहां से ऐसे इस रास्ते को follow करता हुआ गया यह जो रास्ता है इस रास्ते का नाम मैंने आपको कल भी बताया था this is parabolic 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 path इसको क्या बोलते है बच् प्रोजेक्टाइल अच्छा है horizontal direction में यह horizontal direction हो गया surface के लोग इसके along हम लोग मान लेते हैं x-axis यह हमारा क्या है बच्चो x-axis clear है यह हमारा जो है यह x-axis आ रही है बात समझ में यह हमारा x-axis और vertical direction में जो हम लोग अध्यन करेंगे इसके motion को यह हमारा हो गया y-axis तो हम लोग बोल सकते हैं कि यह जो motion हमारा हो रहा है x-axis और y-axis के बीच में अच्छा जिस angle पे तुम throw करोगे वो angle theta कहलाएगा angle of projection यह कहलाएगा angle of projection थेक है न जिस angle पे आप उसको फेक होगे अच्छा जिस point से आप फेक होगे यह point यह जगह कहलाएगी यह जगह कहलाएगी point of projection point of projection यह सारे point यह सारे name मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि इनकी चर्चा होती है questions में होते हैं तो आपको दिक्कत नहीं आनी चाहिए कि क्या point of projection है क्या angle of projection है अच्छा इस रास्ते में जो y के long maximum displacement है वो यही है यहाँ देखो इसकी height बढ़ती जा रही है यहाँ maximum होगी height फिट घटने लगी तो यह जो है बच्चो y के long y axis के long maximum displacement है इसे कहा जाएगा h max आपको याद होगा कि one dimension जब हम लोग पढ़ दे थे y के long यहाँ भी इस height को h max ही बोल रहे थे ठीक है न तो same यहाँ भी इसको maximum height बोला जाएगा clear है अच्छा है यह यहाँ पे जो आके गीरा इसको कहेंगे point of point of landing क्या बोलेंगे बच्चो point of landing land करना मतलब गिरना जहां जाके गिरेगा उसको बोलेंगे point of landing clear हो गया अच्छा यह देखो यह two dimension motion है इस बात का पर्मान यह है कि यह y के long भी displacement cover किया हलाकि finally y के long जैसे यहां गया और आया पूरे जर्णी का displacement zero हो जाएगा क्योंकि जहां से गया वहीं आया यहां भी y के long displacement देखो यह initial point हुआ यह final point हुआ तो y के long तो coordinate zero का zero ही रह गया क्योंकि यहां भी y कोडिनेट zero है और यहां भी y कोडिनेट तो zero ही है लेकिन x कोडिनेट तो बढ़ गया न भाई x के long तो displacement हुई क्योंकि यह ball initially यहां था अब यहां जाके गिरा हुआ मिल आपको तो उचाई तो धर्ती से इसकी zero की zero रह गयी लेकिन x के long तो इसने displacement कवर किया x के long जो displacement कवर किया तो यह जो दूरी है बच्चों जा ध्यान देना यह जो x के long जो maximum दूरी ते किया इसने यह वाली दूरी delta x इसको हम लोग यहां पे r बोलेंगे r का मतलब क्या हो गया बच्चों यह आपका है range इसको हम लोग क्या वोलेंगे range आड यह बात समझ में तो कोई पूछेगा projectile motion में range क्या हुआ तो range जो हुआ बच्चों वो हो गया आपका maximum horizontal distance अब यह सब चीजें लिखवाने वाली बात नहीं है आप सुन रहे हो और देख रहे हो अगर आप भूल जाओगे तो आप लिख लेना ठीक है न तो यह maximum horizontal distance हो गया जो point of projection से point of landing के बीच है ओके बच्चों अब देखो इस motion को जैसे यहां देखो याद करो motion ग्रैविटी में यह जाने के motion को हम लोग बोलते थे ascending journey याद है जाने के motion को बोलते थे ascending journey और आने के motion को बोलते थे हम लोग descending journey, जाने को ascending, आने को descending, जाने में लगने वाले time को time of ascent, आने में होने वाले time को time of descent, आपको याद होगा ये TA था, ये TD था, और इन दोनों का जो sum होता था, TA plus TD, इसको हम लोग बोलते थे time of flight, मतलब कितनी देर तक वो हवा में उड़ता रहा, उसको हम लोग क्या ब बच्चों, यहाँ भी अगर बात की जाए, यहाँ भी अगर बात की जाए, तो इस point से लेके, यह मानलो point O है, और यह है A, and यह है B, हाना, तो O से लेके A तक की journey, अब इसे मैं rub कर दे रहा हूँ, ठीक है, यह तो पहले हम लोग पढ़ चुके हैं, यह हम लोग पहले पढ़ बच्चों, तो इसको, इसमें लिखने का कुछ है नहीं, तो इसको मैं rub कर दे रहा हूँ, तो देखो यहाँ पे, तो यहाँ पे भी हम लोग कह सकते हैं, O से A तक की जो journey है, वो ascending journey होगी, और A से B तक की जो journey है, बच्चों, वो कौन से journey होगी, descending journey होगी, तो सीरी सी बात है देखो, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, अलग से, O से A, O से A, यह हो गई, कौन सी journey, ascending journey, ascending, ascending journey, ओके, ascending journey, और बच्चों, A से B तक की जो journey होगी, वो होगी, descending journey, descending journey, descending journey, ठीक है, ascending journey और descending journey, और यहाँ पे भी T A, जो यहाँ से A तक का time होगा, that is called time of ascent, time of ascent, td क्या होगा बच्चों, time of descent, ठीक है, अब फिर दोनों का जो sum होगा, that is, T equals to, T equals to, हम लोग यहाँ चाहें, तो लिख सकते हैं बच्चों, T F equals to, T A plus T D, time of ascent plus time of descent, तो यह हो गया आपका, time of flight, क्या होगा बच्चों, time of flight, clear है, तो आप यह जितना भी term मैंने लिखवा दिया, इसलिए ताकि आपको पढ़ने में दिक्कत ना हो, समझने में दिक्कत ना हो, तो पहले इन terms को आप लिख दो, ठीक है, और उसके बाद फिर हम लोग आगे की बात करते हैं, जल्दे से लिखो, चलो, लिख लिए आपने, अब आगे बात करते हैं बच्चों, अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग study करेंगे, अभी तो मैंने आपको terms समझा दिया, अब हम लोग projectile में अभी जितने भी terms तुमने देखे, चाहें वो range हो, चाहें वो height हो, time of flight हो, यह सारे चीजें जो हैं अभी हम लोग calculate करेंगे, ठीक, और यह calculate करने के लिए अपने को projectile के motion को study करना पड़ेगा, और projectile motion एक two dimension motion है, तो आप क्या करोगे, बहुत simple है, आप जैसा कि बाकी 2D के लिए कर रहे थे, जो मैंने आपको समझाया है, कि आप motion को दो part में, दो one dimension में cut कर लो, और फिर x axis को अलग study करो, y axis को अलग study करो, ओके, तो अब हम लोग अपना काम शुरू करते हैं, तो एक बार फिर से वो diagram हम लोगों को बना रहा होगा, तो देखो अब हम लोग क्या करने जादें, तो मान लोग कि एक particle है, उसको हमने throw किया है, u velocity से, किस velocity से, u velocity से, theta angle पे, तो जो हमारा particle है बच्चो यह इस पात को describe करता हुआ यहाँ गिर गया, यह fall हुआ यहाँ पे, तो initially हमने इसको u velocity दिया था, ओके, कितना अशुटी दिया था बच्चो, u, इसको मैं धंग से लिख दूँ, यह आपका u velocity, और theta angle पे आपने throw किया, तो सबसे पहले आप एक काम करो, horizontal direction में मान लो x-axis, this is x-axis, दियां से सुनते रहा ना मेरी बात, और vertical direction में जो हो गया अपना, यह हो गया अपना y-axis, ठीक है, यह x-axis हो गया और यह हो गया अपना y-axis, अभी हम लोग को साड़ा कुछ study करना है, देखो, आपको पता है, जब यह particle fly कर रहा होगा, चाहें यह किसी भी point पे हो, कहीं भी हो, कहीं भी हो, कहीं भी हो, इसके उपर, नीचे की और एक acceleration लग रहा होगा g, vertical direction में, तुम इतना तो मान के चल ले हो, कि horizontal direction में तो कोई acceleration नहीं होगा, जो भी acceleration होगा, vertical direction में, है ना, चोकि अर्थ जो है, किसी भी चीज को किधर खीशती है, नीचे की और खीशती है, आपको पता है, horizontal direction में कोई force नहीं लगेगा, तो सबसे पहली बात, हम लोग यहां पे ना थोड़ा इकठा कर लें, सब सारी चीजों को इकठा कर लें, यह यू जो है, x-axis के साथ theta angle बना रहा है, तो यू का एक component, ux यानि initial velocity along x-axis, तोड़ सकते हो, और साथ ही साथ initial velocity along y-axis, ठीक, अब पहले हम लोग लिस्ट बनाते हैं, along x-axis, along x-axis, x-axis के long आपके पास क्या क्या है, पहले इसके लिस्ट को बनाते हैं, तो अपने पास क्या क्या है बच्चों, तो ux, यह है अपना u cos theta, u cos theta, आप जानते हो जिसके साथ angle बनता है, उसके साथ आपका cos होता है, और Vector form में लिखोगे, तो इसकी direction जो है वो positive x axis के long है तो हमने यहाँ multiply कर दिया i से clear दूसरा ax कितना होगा तो बच्चों यह असपस रूप से देख लो clear देख लो कि जो भी acceleration है जो भी force लग रहा है हर एक point पे जो force लग रहा है वो vertically downward direction में force लग रहा है कौन सा force? gravitational force तो किसी भी हालत में जो acceleration है वो downward direction में ही आएगा horizontal direction में कोई force नहीं लग रहा है ध्यान से सुनो मेरी बात horizontal direction में कोई force नहीं लग रहा है तो acceleration का कोई component horizontal direction में नहीं आएगा बच्चों तो ax हो गया आपका 0 क्योंकि fx यह मैं short form में लिख देता हूँ fx क्या है 0 horizontal direction में कोई force नहीं लग रहा है किसी कोई यह confusion हो कि हम ball को ऐसे throw किये तो मैंने पहले भी कहा कि आपके हाथ से लगने वाले force को मैं consider नहीं करूँगा क्योंकि मैं motion को तभी पर देखना शुरू करता हूँ जब वो ball आपके हाथ से चूट जाए लगना है आपका किदर लगना है downward direction में ओके और वो gravity लगा नहीं है तो देख लो एक्स क्या हो गया 0 अब खुद सोचो दिमाग लगाओ कि अगर acceleration का x component है 0 तो निस्षित तोर पे आपकी velocity की जो x component जिसका नाम है u cos theta वो पूरे journey में पूरे यात्रा में constant रहेगी की नहीं रहेगी आप अभी से पिछले lectures की बात याद करो मैंने क्या कहा था जब भी two dimensional motion होता है तो जिस axis का parameter होता है वो उस axis उस parameter को परभावित करता है यानि अगर u x को change कौन करवाता ax अगर acceleration y के long है ध्यान से सुनना मेरी बात अगर acceleration y के long है तो वो acceleration शिर्फ velocity के y component को change कर सकता है velocity के x component को change नहीं कर सकता है तो हम लोग यहाँ असपस्ट रूप से कर सकते हैं कि जो आपका u x है यह बहुत important point है बच्चो इसे ध्यान से याद अखना u x constant रहेगा throughout the journey आड़ यह बास समझ में थोड़ा इसको और उपर कर देते हैं चलो थोड़ा उपर कर देते हैं एक बात और और पूरी जर्णी में जो displacement x axis के long cover हुआ वो from this point to this point वो क्या हो गया delta x जो displacement हुआ और इस delta x को हम लोग क्या बोलेंगे range r है ना और direction तो x axis के long ही है तो यह हमारा r जो है यह क्या काल आएगा range यह total displacement हो गया x axis के long यह पूरे यात्रा x axis की जो चीजे थी वो हमने यहाँ पर लिख दी अब हम लोग बात करते हैं y axis के long हम लोग क्या क्या लिख सकते हैं ठीका ना along y axis along y axis y axis की बाते करो तो y axis के long देखो आप y axis के long क्या है y axis के long initial velocity u y जो कितना है u sin theta u sin theta और y axis के long तो लिख देंगे हम लोग j positive direction में है initial velocity जो है वो किदर है positive direction में ay कितना है बच्चों ay तो ay जो है यहां पे g minus j g minus j क्यों क्योंकि हर एक direct हर point पे आप देख सकते हो कि acceleration नीचे है क्योंकि earth हमेशा नीचे खीचेगी clear अच्छा और total displacement पूरे जर्णी की बात करें तब तो वो zero हो जाएगी लेकिन आधे जर्णी में कभी न कभी यह h max तक पहुंचेगा ठीक है तो वो हम लोग लिख लेंगे बाद में तो यह हमारा parameter हो गया ठीक है अच्छा time जो x-axis के लिए लोगे वही y-axis के लिए लोगे क्योंकि यह दोनों motion जो होता है वो simultaneous किसके साथ एक साथ होता है अलग-अलग नहीं होता है यह दोनों motion ही जो होते है वो साथ-साथ होते है clear? तो चलो अब हम लोग discussion शुरू करते हैं discussion शुरू करते हैं पहली पहला discussion लोग motion along y-axis ही करेंगे किसके along? motion along y-axis ठीक है न? तो देखो तो सीधी सी बात है यहाँ पर यह parameters मैंने लिख लिया अब हम लोग start करने जा रहे है motion along y-axis थोड़ा space बनाया जाए बच्चों थोड़ा space यहाँ पर बरबाद हो रहा है अपना तो space को थोड़ा बनाया गया जैसे मैं इसको मिटा दे रहा हूँ और यहाँ लिख दिया मैंने positive x-axis तो यह space मेरा त्यार हो गया तो देखो दोस्तों अब हम लोग discuss करने जा रहे है motion along motion along y-axis ठीक है अब बात करते हैं बच्चों इस point को O माल लेते हैं और यह topmost point है A और यह है B तो पहले हम लोग बात कर लें O से A तक अब यह जो G है इन सब को मैं rub कर दे रहा हूँ इनका कोई खास यूज मतलब अब इनको दिखाना था बस तुमें यह कि देखो साड़े जगह जो acceleration है वो नीचे लग रहा है ठीक है नीचे ही लग रहा हर एक point पे तो अब ज़रा ध्यान देना तो पहले मैं बात करने जा रहा हूँ कहां से कहां तक O से A तक हाँ ना O to A O to A तो बच्चों अब बात करते हैं motion along Y axis की तो यह कोई ऐसा नहीं है कि आप कुछ नया इसमें दिमाग लगाना पड़ेगा यह जो हमने दो पार्ट में बातने का जो सोचा है ना motion को उससे बहुत आसान हो जाएगा आप इसको तो प्रोजेक्टाइल मानो ही मत ना लोग प्रोजेक्टाइल को difficult बोलते हैं आप यह सोचो ही मत कि आप प्रोजेक्टाइल motion पढ़ रहे हो आप यह सोचो कि आप one dimension का दो condition एक साथ पढ़ रहे हो एक Y के long एक X के long तो रही बात motion along Y axis तो पहले हम लोग बात करते हैं ascending motion का सिफ 0 से A तक का तो 0 से A तक जो है आपका यह ascending motion हो गया ascending motion अब इसमें देखो क्या हो रहा है initial velocity आपकी उपर की और है कितनी U Y जिसकी value कितनी है U sin theta और acceleration कि दर लग रहा है नीचे G तो आप one dimension के हिसाब से सोचो कि अगर किसी body को फेकते तो पहले हम लोग U से फेकते थे आज फर्क इतना है कि उसको U sin theta से फेक रहे हो जो U Y का role play कर रहा है तो क्या होता यह धीरे धीरे उपर जाता और कहीं न कहीं जाकि इसकी velocity क्या होती 0 अब यहां पर क्या है यही काम देखो हो रहा है यहां से यह जब जा रहा है तो यह आप यह मत सोचो कि horizontal कुछ हो रहा है आप देखो height इसकी बढ़ती चली जा रही है height कब तक बढ़ेगी height कब तक बढ़ेगी जब तक कि इसकी जो velocity है उसका Y component यानि Y axis के लोग velocity 0 ना हो जाए और 0 क्यों होगा तो क्योंकि G लगातार नीचे खीच रही है तो इतना तो clear हो गया बच्चों कि यह जो point है यहां पर velocity का Y component पका 0 होगा velocity का Y component क्यों 0 होगा बच्चों क्योंकि यहां के बाद height बढ़नी बंद हो गई तो सीधी सी बात यह है कि यह जो आपका H max है यह जो maximum height है इसे हम लोग आराम से निकाल सकते है यहां से यहां तक पहुँचने का time भी निकाल सकते है तो सीधी सी बात है देखो O से A तक के लिए तो formula देखो अब acceleration आपका क्या है तो देखो यहां पे acceleration है G जो की क्या है constant G तो constant होता है आपका ति यह constant होता है बच्चों ति यह one dimension का यह one d का case number आपको याद होगा यह case number 3 हो जाएगा जहां पे constant acceleration के लिए जो आप equation use करते थे उस equation को आप यहां use कर सकते हो that means कि आप क्या करोगे Vy equals to Uy plus Ay into Ay into Ta time of ascent final velocity है बच्चों 0 ठीका ना black color से लिखते है final velocity है 0 initial है आपकी U sin theta acceleration है G और time of ascent हो गया Ta है ना पहले आप motion motion under gravity में U से फेकते थे आज फर्क है बस आप किस से फेक रहे हो U sin theta से इसको इधर ले आओ तो यह हो गया GTA तो GTA equals to U sin theta तो time of ascent बच्चों आगया Ta equals to U sin theta upon G तो सबसे पहली सफलता हमें मिल गई है time of ascent हमने ओ से ए तक का time निकाल लिया Clear? चलो अब बात करते हैं कि यह height कितनी होगी है ना? तो इसके लिए भी काम कर सकते हैं इसके लिए कैसे काम करेंगे बच्चों? तो एक equation हम लोग और लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं? V squared equals to U squared U Y squared प्लस 2 A Y dot delta Y आपको याद होगा case 3 में यह काम लोग करते थे final velocity squared equal to initial velocity squared प्लस 2 A S जो वाला formula था तो final velocity यहाँ पे सिर्फ Y component की बात हो रही है X की तो मैं बात कर भी नहीं रहा अभी तो final velocity क्या है आपकी? 0 और initial यहाँ 0 है initial कितनी थी? तो U squared sin squared theta और यहाँ क्या होगा? प्लस या माइनस तो answer होगा बच्चों माइनस क्योंकि displacement है उपर की और वो से A जाने में displacement positive Y के लोग हो रहा है और acceleration किज़र लग रहा है? नीचे तो दोनों के बीच angle 180 का है तो यहाँ लिखोगे माइनस 2GH max clear? तो पहले आप इसको right down करो अच्छे से अच्छे से right down करो कर लिए आपने? चलो तो बच्छों अब देखो वो H max तो देखो क्या भी आया था अपना? तो 0 square equals to 0 equals to U square sin square theta minus 2GH max तो बच्छों यहाँ से H max equals to क्या calculate हो गया आया? H max equals to आया U square sin square theta upon 2G आ रहे है ना बात समझ में कैसे आया यह? इसको इधर ले आओगे तब तो यह plus 2GH max हो जाएगा और 2G को इसके नीचे डाल दो तो देखो आपके पास दो चीज़ calculate होके आ गया time of ascent और आपका H max time of ascent कितना है अब बच्चो अभी हमारा? sorry, U sin theta by G clear? तो अब हमें देखना होगा diagram को तो diagram आप फिर से चाहो तो देख सकते हो मैं diagram आपको फिर से दिखाता हो diagram देखो जो diagram आपके copy पे बना हुआ है वो यह है तो हमने O से A तक काम कर लिया अब हम लोग काम कहां से कहां करेंगे बच्चो A से B तक यानि descending motion के लिए तो आपको थोड़ा दिमार लगाना पड़ेगा चाहें तो हम लोग calculate भी कर सकते हैं आप याद करो कि one dimension जो हम लोग gravity में पढ़े थे जिस velocity से हम लोग throw करते थे वापस जब यह हमारे हाथ में आता था तो इसकी speed वह होती थी जिस speed से आपने फेका उसी speed से वापस आया जितने time में उपर गया उतने ही time में नीचे आया यानि time of ascent equals to time of descent आप चाहें तो इसको prove भी कर सकते हैं है ना इसको हम लोग prove भी कर सकते हैं तो इसलिए इसमें कोई बड़ी बात है नहीं हम लोग को solve करने में और मैं कड़ी देता हूँ ठीक है तो अब ये तो हो गया यहां से यहां तक ठीक है अब देखो for descending journey for descending journey मतलब कहां से कहां की बात चल लही है for descending journey for descending journey for descending journey तो descending journey की बात अगर करेंगे बच्चों मतलब a से b तक की a to b तक की तो देखो a से b तक में क्या हो रहा है वो किदर आ रहा है नीचे तो a से b तक के लिए अगर बात करेंगे बच्चों तो लिखेंगे delta y equals to u y t plus half a y t d square गिरने का time जो होगा आपका वो descending वाला time होगा अब देखो अगर वो जाते समय उसने displacement उपर की और cover किया h max तो वही displacement आते समय यानि a से b के दोरान है ना अभी हम लोग कता ना मैं diagram reference के लिए यहीं बना दूँ जैसे o से a तक जो यह गया तो o से a तक का मतलब गया उपर की और सिर्फ y के लोंग देखना तो उपर की और इसने क्या cover किया h max लेकिन a से b तक जब आएगा तो यह फिर height किदर इसका displacement किदर होगा उतना ही h max नीचे तो यहां लिखोगे minus h max clear अच्छा है initial velocity यहां पे गिरने वाले के लिए क्या है zero क्योंकि vertical direction में initial velocity यहां पे क्या है zero गिरने वाले के लिए यहां की velocity initial होगी तो आप यहां पे zero put कर दो acceleration हमेशा की तरह नीचे that is minus half और ay के जगह g और time of descent तो अपने को निकालना है अब यह minus minus क्या हो गया plus h max की value यहां से डाल दो तो h max की value डाल दोगे बच्चो यह हो जाएगा u squared sine squared theta by 2g और इधर क्या हो जाएगा बच्चो 1 by 2 into g into td squared और अभी देखो आपको answer समझ में आ जाएगा यह 2 से 2 cancel करो और बच्चो g को इधर भेज दो g को इधर भेज दो यह Td squared equals to u squared sin squared theta upon g squared hence td equals to पूरे का under root ले लो तो पूरे का under root ले लोगे है ना तो यह पूरे का under root ले लोगे तो हो जाएगा u square के जगे u sin squared के जगे हो जाएगा southern theta और G square के जग़ा क्या हो जाएगा बच्चों G तो इस तरीके से time of descent जो निकल के आ रहा है वो आ रहा है U sin theta यानि गिरने का समय है U sin theta by G तो आप देखो time of ascent भी यही आया था time of descent भी यही आया तो इसका मतलब वो जो one dimension in gravity पड़े हो वो exactly match हो रहा है कहीं कोई difference नहीं है तो सीधी सी बात है तो time of flight कितना होगा बच्चों तो time of flight हो जाएगा इसको और इसको add कर दो तो दोनों को जब add करोगे तो 2 U sin theta upon G दोस्तों यह ध्यान दो यह सारे formula तुम्हें अच्छे से याद होना चाहिए तो किसी भी projectile motion का total time total time जो निकल के आया very important formula 2 U sin theta upon G क्या आया बच्चों 2 U sin theta upon G अग total height का formula भी याद रखना जो maximum height जो निकल के आया यहाँ पे projectile motion के तुरा जो maximum height निकल के आया वो कितना आया बच्चों U squared sin squared theta upon 2 G एक बात और याद रखोगे कि maximum height पे vertical component of velocity क्या होती है 0 है ना अगर वो 0 नहीं होती तो वो और उपर जाता clear है तो यह points आप याद रखना तो एक तो यह तो अच्छा जितना जाने का समय यह भी time of ascent भी याद रख सकते हो वही time of descent है लेकिन total time of flight दोनों add करके होगा इसका एक और format मैं याद रखने के लिए बताऊंगा वो भी आप ध्यान रखना अब देखो मैं इसको अलग से लिख रहा हूँ यह formula भी आप अच्छे से याद रखोगे जो मैं यहाँ लिखने जा रहा हूँ h max h max equals 2 देखो u sin theta क्या था आपका जैसे यहाँ हम लोग इसको u से फेके थे theta angle पे तो vertical component u y की value कितनी आए थी u sin theta तो कहीं न कहीं u sin theta u y को represent कर रहा है तो h max के लिए हम लोग यह भी लिख सकते थे u y का square divided by 2 और acceleration का जो y component था वो g था acceleration का जो y component है वो g ही है ना भाई जो नीचे हर जगा लग रहा है यह a y जो है यह क्या है g magnitude के हिसाब से तो नीचे में g के जगा हम लो लिख सकते हैं 2 a y तो आप बच्चे ध्यान से इसको याद रखोगे h max का यह formula भी याद रखोगे h max का यह formula भी याद रखोगे यह formula क्या है u y square upon 2 a y u y किसको represent कर रहा है u sin theta को a y किसको represent कर रहा है g को ठीक है इसी तरीके से time of flight के लिए भी हम लो लिख सकते हैं time of flight देखो क्या है 2 u sin theta तो लिखेंगे 2 u sin theta के जगह क्या लिख देंगे u y मतलब velocity का y component upon g, g के जगह क्या लिख देंगे बच्चों, a y clear हो गया चलो तो board पे जिसको जिसको हमने circle कर दिया है यहाँ पे bracket में कर दिया है उस formula को याद अखना, यह diagram तुमारी मर्जी है, बना सकते हो, नहीं भी बना सकते हो क्योंकि already तुमने इसकी, पहले मैंने यह diagram बनाया हुआ यह, वो आपको बस समझाने के लिए बताया था तो यह अपना discussion था किसका किसका discussion था बच्चों velocity, motion along y axis का, अब हम लोग बात करते हैं x axis की, तो जल्दी से write down कर लो अब बात करते हैं दोस्तों, x axis के long motion की, यह वही diagram है, मैंने फिर से बना दिया आपके सामने, आप देख लो तो यह y axis है, u के दो components हम लोग तोर रहे थे हैं this is u x, जो की u cos theta के equal था बच्चों and this is u y, जो की आपका किस के equals था, u sin theta के अभी तक हमने क्या calculate कर लिया है, तो फटा फटा उसको लिख ले, हमने calculate कर लिया है time of flight, जो की अपना कितना है, 2 u sin theta, पूरे motion की journey में लगने वाला समय यह है, और पूरे journey में जो maximum height cover हुआ, वो है आपका u squared sin squared theta upon 2 g यह सारी चीजे हमें पता है, है ना, हभी तक हमने calculate कर लिया, इन formula को बार बार में इसने लिख रहा हूँ, ताकि आप इसे याद रखो, समझ गे ना, तो चलो, अब देखते हैं, motion along x-axis, यह बहुत आसान है, motion along, motion along x-axis, एक तो बच्चों एक बात समझो, पहली बात समझो बेड़ी, x-axis के along initial velocity है, आपकी u cos theta, कितनी है, u cos theta, और acceleration का x component है 0, भाई, अगर acceleration नहीं है, तो इसका मतलब यह हुआ, कि आपका u x constant रहेगा, constant, constant throughout the journey, throughout the journey, पूरे journey में बच्चों, u x जो है, वो क्या रहने वाला है, constant, बात करें, तो यहाँ पे, जैसे अब देखो, vertical point पे, sorry, highest point पे, तो highest point पे, अभी कुछ दिर पहले हमने लिखा था कि, v y होगा 0, velocity का y component होगा 0, लेकिन, velocity का x component यहाँ पे तब भी होगा, और वो किसके equal होगा, वो initial component के equal होगा, यानि, u cos theta, कोई पुछे, वजह, तो कहोगे, वजह यह है कि acceleration, 0 है, x axis के long, तो velocity constant रहेगी, आप से कोई पूछे, highest point पे, यहाँ velocity, particle की net velocity कितनी होगी, तो बच्चो, net velocity के लिए, तो आप जानते हो न, net velocity के लिए क्या लिखोगे, vx का square, प्लस vy का square, vy का square, तो vx के जगह आप क्या लिख सकते हो, u square, cos square, theta, और vy के जगह क्या लिख सकते हो, 0, जिसका मतलब है, net velocity, आपकी u cos theta, i की नहीं आई, तो इसका मतलब है, particle की net velocity, highest point पे, अगर तुमसे कोई पूछे, तो क्या आप 0 बोलोगे, या non-0 बोलोगे, आप क्या बोलोगे, non-0, highest point पे particle की velocity होगी, और वो कितनी, किसके रावर होगी, u cos theta, लेकिन सिर्फ किसके long होगी, x axis के long, खुद सोचो, अगर यहां net velocity 0 हो जाती, न y वाला होता, न x वाला, तो किसी की velocity 0 तो वहीं टपक जाता ना भाई, क्या यह यहीं टपक गया या आगे गया, तो जवाब है आगे गया, आगे क्यों गया, क्योंकि इसके पास horizontal component of velocity है, और यह सिर्फ यहीं पर नहीं है, कहीं भी, जैसे माल लो, यहां पर velocity, तो तुमको मैंने बता रखा है, कहीं भी velocity ड्रॉ करनी होती है, तो tangent ड्रॉ करते है, अब यहां माल लो, velocity है V0, एक बच्चे ने पूछा, not का मतलब क्या रहे, इसे ही symbol है not, तो अब इसके भी दो components तूट सकते हैं, तो vertical component चाहें जो हो, जो हम लोग आगे section में discuss करेंगे, लेकिन horizontal component की value हमेशा क्या होगी बच्चो, u cos theta, यहां भी u cos theta, जिस समय यह गिरेगा, उस समय भी जो horizontal component होगा, वो u cos theta ही होगा बच्चो, क्योंकि horizontal component आपका हमेशा क्या रहना है constant, वजह क्या है acceleration, 0, इस बात को मैं बार वार repeat कर रहा हूँ, आप ध्यान दो, horizontal component को कभी change मत करवाना, और उसका वजह क्या है, acceleration, horizontal direction में क्या है, 0, आप हमेशा इस बात को याद रखें, और यह सारा points भी आप लिख लेंगे, कि highest point पे net velocity 0 नहीं होती है, ठीक, चलो, main मेरा मकसद क्या है, मेरा मकसद है कि horizontal direction में यह जो total displacement यहां से यहां के बीच कवर किया गया, जिसको हम लोग R बोल लें, इस R की value कितनी होगी, तो बच्चे, आप देखो, अगर acceleration 0 है, तो motion along x-axis जो हो गया, यह 1B का कौन सा case हो गया, यह 1B का हो गया case number, याद करो, case number 2, क्योंकि case number 2 में अपना acceleration क्या होता था, 0, और acceleration 0 होने का मतलब है, कि उस case में जो displacement निकालोगे, उसके लिए सीधा velocity को time से multiply कर दो, velocity को time से multiply कर दो, तो displacement मिल जाएगा, अगर total displacement चाहिए x-axis के लोग, तो उस total displacement का क्या नाम है बच्चों, ध्यान से देखो R, क्या नाम है R, R मतलब range, और पूरे जड़नी में horizontal component कितना है, U cos theta, यह constant रहेगी, और पूरे जड़नी में लगने वाला time कितना होगा बच्चे, तो ध्यान से सुनो, two dimension motion पढ़ते समय ही मैंने आपको बोला था, कि जो time आप y के लोग निकाले हो, वही time आप x के लोग भी use करोगे, क्योंकि यह दोनों motion एक साथ होता है, तो time हमें अलग से फिर नहीं चाहिए, पूरे जड़नी के दोरान ही न, R कवर हुआ है, तो हम लोग यहां multiply करेंगे time of flight से, तो इस तरीके से बच्चो, R equals to हो जाएगा u cos theta into time of flight की value होगी 2u sin theta, कुछ दिर पहले ही हमने लिखा है, upon g, अब इसको मैं fresh next page पे लिखके आपको R के बारे में कुछ और बात बताता हूँ, पहले आप यह सारी चीजों को जल्दी से note down कर लो, तो दोस्तों, अब देखो range equal to क्या आपना भी आ रहा था, u cos theta into 2u sin theta upon g, ठीक है, अब इसको तो आप ढंग से हमनो लिख लेते हैं, तो ढंग से लिखेंगे बच्चों, तो R equals to देखो, अब यहाँ पे 2u into u, क्या आ गया बच्चों, this is u square and 2 sin theta into cos theta, 2 sin theta into cos theta upon g, अब आप याद करो trigonometry, what is this, तो बच्चों, this is u square, इसको आप लिख सकते हो, sin 2 theta, क्या लिख सकते हो, sin 2 theta upon g, है न, तो दोस्तों, range का formula जो अपना calculate होके आया, ध्यान से देख लो, साड़े formula को आप अच्छे से याद रखोगे भाई, यह निकल के आया, u square sin 2 theta upon g, और इसका एक और format जो मैं हर एक के लिए लिख के दिखा रहा हूँ आपको, उस दूसरे format में अगर इसे लिखे हैं, तो range equals to, what is range equals to, तो देखो, u cos theta को आप लिख सकते हो, u x, u sin theta को लिख सकते हो, u y, and g को आप लिख सकते हो, ay, तो simply this is, r equals to, हम लिख सकते हैं बच्चों यहाँ पे, 2 u x into u y upon ay, आप इस format में भी इसे याद रखेंगे, 2 into u x into u y upon ay, clear, तो इस तरीके से आप देखो, आपने x-axis के लिए भी काम कर लिया, ठीक है, अब एक बार मैं, फिर आपको इन तीनों formula को लिख के यहाँ रख देता हूँ, आप भी लिख लेना, देखो यह सब formula जो है न, तीनों, यह important formula है, इन तीनों में confusion क्या है, कि तीनों में ही कहीं न, कहीं बारबार, यू, साइन थीटा और जी का यूज है, तो आप न, लिख के से याद रखते रहना, देखो, time of flight क्या आया, 2U साइन थीटा अपॉन जी, ध्यान से देखते जाओ, इस H-max क्या आया बच्चो, H-max आया, U स्क्वाइड, साइन स्क्वाइड थीटा अपॉन तू जी, और R क्या calculate हो क्या है बच्चो, U स्क्वाइड, साइन तू थीटा अपॉन जी, फर्क देख रहे हो, तीनों में नीचे जी तो है, इसमें, इसमें U स्क्वाइड है, अब यहाँ देखो, तो तू आगे multiplication में है, यहाँ तू division में है, और इसमें तू angle के multiplication में है, तू थीटा, तो बस यह कोई relation नहीं है, बस मैं आपको समझा रहा हूँ, कि यह इतना confusing है, तो बच्चे ना mistake करते रतें कभी, तो आप इसको अच्छे से write down कर लो, और इसे बारवार revise करना, और इस format में भी याद रखना तीनों को, clear? चलो, अब कुछ और बात में बता रहा हूँ, तो दोस्तों, अब कुछ और points देखते हैं, कुछ important points देखते हैं, है न, ऐसे ध्रेट सारे points हैं, सारे points तो आज नहीं हो पाएंगे, आज की class में, इस lecture में, next lecture में, और कई सारे points में आपको discuss करूँगा, तो important points, important points, अब ये हम लोग, लिखते जाएंगे, है न, जो की, बहुत अपने को, मदद करेगा, जब कभी भी हम लोग, इसके problems को solve करेगे, एक, तो point number one, देखो, जो अभी हमने देखा, कि अगर हम इसे, यू से fake रहे है, थेटा एंगल पे, ये इस तरीके से जाके, fall होना है, बच्चों, अपने दिमाग में, एक बात आनी चाहिए, कि जैसे कि इसका component, आप देखो यहाँ पे, ux component आपका आगया था, u cos theta, जो पूरे motion के दर्मियान, constant रहना है, वर्टिकल कॉम्पोनेंट जो आपका था, वो u y था, which is u sin theta, तो जब यह यहाँ पे गिरेगा, जब यह लैंडिंग पॉइंट पे होगा, तो यहाँ के वेलोसिटी के बारे में भी, तो अपने को सोचना चाहिए, यहाँ पे v y क्या होगी, 0, यह भी पता चल गए अपने को, लेकिन यह जो लैंडिंग पॉइंट है, यहाँ पे क्या होगा, तो पहली बात हम लोग कहीं भी अगर वेलोसिटी जाना चाहते हैं, net वेलोसिटी, तो पाथ पे आपको मैंने बताया था, जब काइनेमेटिकल पैरामीटर्स पढ़ रहते, तो उस्वे मैंने बताया था, कि पाथ पे आप टेंजेंट ड्रॉ करो, तो यह जो टेंजेंट ड्रॉ करोगे, इसी वेलोसिटी से यह टकराएगा, तो माल लेते हैं इसकी वेल्यू वी नॉट, अब फिर वी नॉट से आप कंफ्यूज मत करना, वी नॉट मतलब ऐसे ही एक वेलोसिटी के लिए लिख दिया मैंने, अब इसके दो कॉम्पोनेंट्स होंगे, एक वी नॉट का एक्स कॉम्पोनेंट होगा, और एक डाउन में, यानि है ना, क्यों u cos theta होगा बच्चों, तो सीधी सी बात है, कि horizontal कॉम्पोनेंट्स तो हर पॉइंट पे टकनाने से ठीक पहले भी वही रहेगा आपका, टकनाने से ठीक पहले की बात हो रही है, और जहां तक रही बात वी वाई की, तो बच्चों आपको जानके असर होगा कि आप जो यहाँ u sin theta लिखे हो यहाँ भी मैं u sin theta ही लिखूंगा कहोगे कैसे तो आपको इसको हम लोग प्रूब भी कर सकते हैं आप याद करो motion under gravity में मैंने कहा था कि जिस speed से आप फेकते हो वापस आपके हाथ में उसी speed से आता है बस direction downward होता है यही बताया था ना कि जिस velocity से आप फेकते हो गिरने वाले velocity का magnitude वही होगा direction downward होगा तो automatically यह जो direction वाली बात है वो तो ठीक है नीचे है यहाँ उपर है यहाँ नीचे है लेकिन magnitude यहाँ भी u sin theta यहाँ भी u sin theta तो सुनो मेरी बात सुनो यहाँ horizontal component u cos theta vertical component u sin theta यहाँ भी horizontal u cos theta vertical u sin theta बस u sin theta का direction नीचे है इसका मतलब है कि V0 की value u के बड़ाबर होगी कि नहीं होगी तो projectile के case में भी जिस speed से बच्चों थ्रो करोगे उसी speed से यह नीचे गिरेगा समझ गए दूसरी बात अगर आपने theta angle पे फिका है तो निस्चित तोर पे यह angle भी theta ही होगा तभी तो इसका एक component आपका u cos theta गिराबर आरा और यह sin theta तो यह एक मज़ेदार बात आपने देखी कि आप किसी projectile को जिस angle पे above the horizontal फेकते हो जब वो गिरता है तो below the horizontal देखो यह angle horizontal से उपर बन रहा है यह horizontal के नीचे लेकिन यह दोनो angle क्या है same यह बात अपने को याद अखना है जिस angle पे आपने फेका उसी angle पे fall हुआ जिस speed से फेका उसी speed से यहाँ पे यह गिरा अगर मेरे से कोई पूछ ले question के form में what is the angle what is the angle angle between initial and final velocity in case of in case of projectile motion projectile motion कोई पूछ ले बच्चों कि projectile motion के case में initial और final angle क्या होगा velocity का तो सुनो पहली बात देखो initial velocity जेखो एक जगह बनाओ initial velocity जो है वो horizontal से above theta angle पे है और final velocity जो है V naught वो horizontal से नीचे है यह V naught हो गई कोगे सर आप दोनों को एक ही जगर ले आ है कर सकते हैं vector में तो हमने पढ़ा है किसी भी vector को slide करके कहीं ले जाएंगे अब देखो इन दोनों vector का जो है tail एक point पे बन गया तो दोनों के बीच total angle के इतना हुआ 2 theta तो याद रखना answer इसका जो हो गया 180 मत बोल देना ठीक है तो इसी important point में आज पहला point बता है इसमें 3-4 point है जो बहुत important है जो next class में में बताऊंगा तो आज के लिए इतना काफी है आप अच्छे से इसको revise करना formula को याद करना ओके बच्चो thank you